आप सभी का बहुत स्वागत हैं ये जो है ऑथर्स कॉर्टन एक्टिविटी एंदाबाद बुख क्लब और एंदाबाद नाशनल बुख फैड दोनों के असोसीशन से हम कर रहे हैं तो एक बार दोनों के लिए जोरदर तालिया हो जाएं पांच सालों के लब्डे अंत्राल के अपने किताबों से किताबों को लिखने वालों से जुड़ने का जो कि अनफॉर्चुनेट रीजन से पिछिन चार नाथ वर्षों से नहीं हो पा रहा था पॉट फॉर्चुनेटली इस बार फिर से अंदाबाद मिल्सुपी कर्पोरेशन ने ये आउजन किया है तो हम तहे सब्सक्राइब करते हुए आप यहां तक आया है तो एक बार आप अपने घुठ के लिए जोरदार तारियां बजाती है कि बहुत सारी बाते होती है कि बहुत है लोगों का एटेंचिन स्पैन कम होता जा रहा है उस सब के बीच में भी यहां पर जितनी बुर्षियां है तक कहीं जाती है और खुद के लिए तारिया बजाना में कंजू सी मत करिए आज हमारे साथ जो दो लेख़ग हैं देली प्रंगवानी जो एक नौदित लेख़ग होने के साथ-साथ अपने पापा के बिजनस में भी उनके साथ उनका हाथ बढ़ाते हैं ठीटर भी करते हैं और एक उनका जो सबसे बड़ी पैचान है मेरे लिए एक फ्लेश्बेक स्टूरीज करके ग्रूप चलाते हैं जो ग्रूप एंदाबाद और गुजरात के अलग-अलग शेहरों में इवन इंडिया के अलग-अलग शेहरों में जाकर उपन माइल सरेंज करते हैं और नहीं नहीं स्वार्तना होने के बावजूद एक जुनूम है कि मुझे नई प्रतिभा को मौका देना है और खुद भी सीखते हैं और खुद भी लिख रहें हैं आपका स्वागत है दिलिप उनके बाजू में मिस्टर भूज सेथ दिलिप की तरह उनके खुद की भी दो कितावे आ चुकी है दा डाक संराइजिस और तक्त तक्त के बारे में मैंने जितना जाना तो I am a bit curious और मैं एक बातों के सलसिले में एक सवाल उनसे बूचूँँगा कि ये तक्त आकर कहां जाक सबसे पहले आपको कुछ लिखना है और उस लिखे हुए को किता अपनी शकले देनी है क्योंकि लिखने के लिए तो इंसान डायरी भी लिख सकता है आप सूशल मीडिया पर लिख सकते हैं और भी बहुत सारे प्रैट्फॉम्ज जहां पर आपको एक्ष्प्रेस कर सकते हैं यह जिद कीवे मुझे पप्लिश होना है है हेलो पहले तो आप सबको थैंक्यू मुझे यहां पुलाने के लिए मेरी लिखनी की जर्दी शुरू हुई कोविड में क्या हुआ यार एक दिन ना हमारे क्रिया मोधी की आये और बोले सबको कि अब कोविड हो गया है और सब अ कर सकता है अब यार हम बोले यह तो बड़ी परशानी की बाद भार नहीं जा सकते हैं हम ना ओटीटी वाले ओटीटी देखना बहुत पसंड बढ़ते हैं मैं एक सीरियल देख रहा था आप मैं से कई लोगों को पता होगा नार्कोस करके एक सीरियल है नेट्फिक्स में एक स्कुलो पाबलो बारका बड़ाई घ्रिमा सीरियल है जी जी तो मैं एक मैं रिपीट कर रहा था उसको कि उसमें कुछ करने के लिए खाना तबी जब मैं अकने कमरे से बाहर आया तो मेरी मदद उस समय क्यूंकि आम जनका घर में बैट सके हमारे गवर्मेंट ने रमायन वापस से चलाई थी डिडी नेशन में शाहिए से आख सब को पता होगा उसके बाहरे वहां से एक आईडिया आया कि अगर आज के समय पे रमायन होती तो कैसे होती क्या होता उसके भी आईडिया को लेके मैंने अपनी पहली किताब लिखना शुरू की जब लिखना मैंने शुरू किया था तब यह पता नहीं था कि इसका मैं आगे क्या करूंगा जब एक मैंने पूरी अच्छी कासिक लिख दिया अपनी अपने फॉर्ट प्रोसेस को लिख दिया उसके बाद अपने डैड के साथ मैंने वारतलाब और एक डिसकेशन के बाद यह आया कि इस कि मुझे अपनी एक और किताब लिख नी चाहिए जब मैं अपसी पहली किताब खतम कर रहा था तब एक एक आईडिया था दिमाग में एक बहुत धूर्ला से एक आईडिया था कि एक कॉलेज के अंदर एक चोरी हो जाए अब उसके आदिया को लेकर मैंने आजकल कहना है य सब्सक्राइब को लेकर उसी एक चीज़ को लेकर मैंने एक स्पायर यूनिवर्स बनाने की कोशिश की है अपने नए नौबल तक्ट से अभी तक की जन्मी बहुत अच्छी रही है बिना किसी के मदद से मैं यहां पहुंच गया हूं तो मुझे लगता है कि आगे भी मैं कह गहां सकता हूं तो मैं कि सो मच अगे दिलेग अब तो सबसे पर न तो आए हैं तुसा के अधिन्य क्तव है और तो मैं यह सब को कहीं बचकर में रादा दादी आना लगे कुष्या कहानिया सुणा तो बीच कहीं-पनी करने लादादी किस्पर काहानिया सुणाते रहूंए डाराजी भी पाकिसान से हुआ थी तो उनकी एक कान थी तो रहे अंद तक में रिखी आए मेरे जहें में था कभी ने कभी मुझे उनकी कान रिखिनी है कहली है लोगों के सामने लादी है उसी के लिए मैंने थेटर सिखा जो फूरी बद समझ है थोड़ा वाद घ्यान हो इससे मैंने राइटिंग में अपने अनुबह से पहले शॉट्टर बनाना शुटी या शॉट्सटर इस्क्रिक्टर और फुर ये नॉगन लिखी अच्छा पहली किताब तो जैसे आप दोनों ने बताया कि पहली किताब का खैल किस तरा है अब मेरे दूसरे सब्सक्राइब है कि किताब को लिखने से लेकर इसी पब्लिशर का उस बुक को पब्लिश करने उसके बीच का जन्नी क्या रहा है कि आप सेल्फ पब्लिचेशन में लिए गए या फिर आपने सिदही किसी बड़े पॉब्लिशिंग हाउस को अप्रोच किया या वो जर्मी कैसी रही क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि दुनिया की सबसे बहते निकिताब हो मैंसे एक जो हैंड़ी पादर सीरीज है या हम इंडिया की बात करें तो जिसे अपिश्टरपाथी का सबसे पहला जो शाकार था शीवा ट्रालोजी उसको छपवाने के लिए भी उनको बहुत दर्वदर भड़कना बढ़ा था तो पॉब्लिशिंग इस अल्सो डिफरेंट बॉल्गे तो वह अनुभवा पोगों के लिए कासा रहा है सबसे बहुत प्रकाशन में तीन तरख होते हैं एक तो सेल्फ प्रडिश्नल और अभी एक नया दौन आगे सेल्फ और ट्रडिश्नल जा मिच सब तरफ में आपको फूत के पैसे इंदेस करके किताब चक्पाने की है ट्रडिश्नल ने पटाशक अपने पैसे में आकर आपनी किताब चाठता है प्रडिश्नल पॉब्लिश्चिंग बहुत जारे वाला काम है बहुत पीशिंग इसमालता है पहले किताब जैसे में एकॉर्टी जबर दूनी तो आर्गे नारेंस आपको भी लेड़न के बहुत बर इन पकाशनों ने रिजक्ट किया थी उसके बाद उन्हें अपना फुटका यहां पे एक छोड़ा सा पब्लिशिंग हाउस कोला और अपनी किताब वहीं से सर्फ परिश्टी तो जो मेरी पहले किताब है मैंने मोशन प्रेंस परिंट करवाई लगीली किसमत अची थी के इसमें जीरो फॉर्मेट था के जिसमें मु कि युटे आन्या है का जी पिस पर हाट है तुछी नी मुक्त थाफ़ा थी उस में मुल्स गास मिगले। बाद उसे ज जाता हैं तो यह उस सांच किया जेतानी अपनी कोई सानने है वहना डुर्म परेंसर्द सिय मुहाँ जाकी हिले से सी किताब्य। वो मिक्स उस जोनों है राप मोले प्रकाशिक, जो सेर्स बिया प्रड़िश्ट मुझा है, तो पहले हो आपने काहने, आपके बादो लिपी तो आपको चल्च प्रते हैं, अगर उसे पसंद आता हैं, तो फुर आगे बाते हैं, तो ये जरही न मैसे ही है, जैसे अगर किताब किसी लिपर के लिए छोड़े बंचे समा रहे हैं, तो पताशक दूलना ऐसा है, जैसे उसके लिए कोई स्कोल दूलना, तो वही जत्तों जगत रहती है कि अदेश्ट पही बोश्यमागी राती है, कहीं कैसा, तो उसे पहला सुछ कि सारी ज़नी नहीं हैं, तो उसे पहले मेरा को जो शुरुआ दूए कि वो पोविट के समय पर थी, और मेरे पास कोई ज़्यादा ओप्शन भी नहीं है, तब मैंने अपनी जो पहली किताब की, वो मैंने सेल्फ पर्बिश करवाई, सेल्फ पर्बिश होने के बाब जूद, उसको एक पब्लिकेशन आउस में इस किताब के लिए मुझे कम से कम नहीं तो दो साल लगते हैं, एक साल रिसर्च करके लिखने में और तकरीवर एक साल इसको पॉब्लिश करवाई, इस किताब की एडिटिंग से लेके इसकी कवर पेच कर सब मैंने डिजाइन दिया, मुझे आपके बाद यह अनुभव हो गया था, कि अपना बच्चा होता है ना, उसको आप अपने हिसाब से पालो दे तो उस हिसाब से जादा अच्छा रहे हैं, ना कि अगर कोई बूसरा थरेगा, यह मेरा बच्चा रहे हैं, उसको मुझा ही आगे लेके जाना, कोई अपने अध अपने दोनों में, अच्छा एक चीज और बता ही है, कि अप दोनों का राइटिंग प्रोसेस क्या है, क्या है यहां पर कुछ रोग ऐसे वाटे होंगे, जो खुद को भी बहुत ख्याल आते होंगे, पर उसको एक किसी एक फॉर्मिट के अंदर डिसाइड करके किस तरह लि लिखते हैं, या ट्रडिशनल जो अपना कर्वेंशनल वे ओ राइटिंग है, किस तरह आप लिखते हैं? पर यहां हो है, पता है, सफ़ा देखा है, बड़ यहाद कर नहीं आपाता है, तो मुझे गाली चलाता हूंभी अगर खयार आता है, जो अपनी माइक साइन पर पहले आपनी दुबन के दोपे, एक लाइक में इसे में रूड आउन कर लेता हैं, और जैसे आपने कार कि प्र अपनी माइक साइन पर आउन कर लेता है, तो मेरे माइन में सबसे पाइन क्लाइमक्स रेडी होता है, कि यह मुटा-मुटा उसका एक लाइक साहँगा, तीक है, फिर आता है पेलर्स, तो दो चैटर्स का वन लाइन समढ़िये में लोगाउं करके देखाई, और फिर उसके पाँ उस पर आगे काम करना शुक्ष्म करना, उस तरह से, मेरे मुटने का करेका तो इस तरह किसी है, वो सकते हैं अपना अपना तरिका और और अपने जॉर्मनर्यर्राट अरकरी, दूर्चोई, ध्रूच्व, तो मैं आप एक इसका सुनाता हूँ, आप समने ना हिस्टरी कि history का subject होता था बहुत ही difficult होता था जिरे लिए तो बहुत difficult होता था date और हर चीज याद रखना तो मैं क्या करता था जब बड़े-बड़े सवाल के जवाब इतने होते थे ना तो उसको points में दिख लेता था याद करने के लिए तो इक्जाम में क्या होता था वही point आते थे उ वही same thing मैं apply यहां करता हूं पहले में मेरी कहानी के जो main points होते हैं उसको लिख लेता हूं और उसको मैं draft मानता ही नहीं है क्योंकि करी लोग इसको draft मानते हैं मैं उसको draft नहीं मानता हूं जब मेरे सारे points लिख जाते हैं तो मैं जिसबीन पहले भी जब अपनी कहानी लिख में बैठता हूं तो मुझको पता होता है कि मैं इस particular पार्ट का मैं इसको कहां अंट करने वाला हूं उसको फूरा रस्ता पता होता हूं जब आपको अपने विजन क्लियर होगा कि आप क्या पताना चाहते हैं और उनको कैस्तरिक की स्टोरी बोलना चाहते हैं तब यह audience आपके साथ कनेक्ट हो पाएगी अगर आपने यह कर दिय क्या कि आप आदे आप रस्ते करें और आपको लगा कि नहीं नहीं यार यह गलत हो गया है यह चीज़ गलत हो गई है इसको क्लियर करते हैं तो आप मेरे बात का मिश्वास मानिए उस स्टोरी से audience जल्दी connect मेनी हो पाएगी उस वो आपके सोच होनी चाहिए कि आप जब एं और आप ही स्टोरी के नायव हो अधर आप नहीं कर सकते तो कोई नहीं कर सकता है एक किताब लिखली थे अब थोड़ा हम बढ़ते हैं रिस्पॉंस की तरफ आज इंस्टन्ट रिस्पॉंस का जमाना है अगर मेरी कहीं कोई बात किसी का उच्छे लगी तो तुरंट ताली बज़ेगी अच्छी नहीं लगी तो गाली भी पड़ेगी और सोशिल मेडिया के होने से तो यह प्रोसेस और फास्ट हो चुका है तो आप लोग यह जो रिस्पॉंस है यह बहुत फास्ट हो चुका है तो मेरा क्वेशन यह है कि यह जो फीडबेक है उसको आप किस तरह लेत कि पहले मेरे पास आता है तो ज्यादा कर मुझे पसंद नहीं आता या फिर मैं उसको बहुत बूटली मैं criticize करता हूँग यह घलत है यह कर यह कर यह कर और यह उसका बड़ा पन है कि वो उसको बहुत स्पॉर्टिंग लेता है इस इनसान के अंदर यह चीज मुझे बहुत करता है मेरे जैसे और दस लोगों से पूछता है सबसे पहले तो ऐसा है कि आप भर किसी को कुछ नहीं कर सकते हैं ठीक है तो नहीं पहले को बिल्कुल पसंद रहे हैं ठीक है पसंद ना पसंद रहे हैं अब नहीं बाग के पॉजिटिव और नेगिटिव फीडबैक तो एक बहुत बारिक्षी लाइन होती है लगाग करता है मैं नहीं कोईटिव वढ़ लाटीक आठा है कि मयासे है तो एक नहीं नहीं हो तो मतलालब अमनें दा रहू हूँ वो बमेरी बाग पॉजिटिव मomena है का इसको कैसे सुधार करके रह को अब नो इसे भीग आएगा पहले 5 परसंट आएगा, बस परसंट करके 20 परसंट आएगा, तो कोशिश है रहती है कि जोड़ी सुझा आते हैं, पहले तुम्हें अपने पास लिख रहूं, ताकि मैं आने वाले किसी अपने राइटिंग पोस्ते सुझार करना हूँ, और जो पॉजिटिव कमिंच आते हैं मैं पॉजिटिव जो फीडबेक साते हैं, उससमें थोड़ा इंसक्ट आपको रुखाता हूँ, कि मैं बुलकिता हूँ, कि थैंक्यू सुमच, तो मुझे पता हैं, आट क्या है, कि मेरे ही ना चाहता हूँ, कोई सुझाव भी देना था था, तो प्रीस कि जोगी कि मैं सामन पुछा ज़टी है, अगर तो बग्यारत उसे अप्लाय करना भी बहुत ज़गी, तुरूर। मैं तो यह कहूंगा कि मैं क्रिटीज़म किसी पी तरिके का हूँ, मैं उसक को welcome करता हूँ, उसका एक रीजन यह है, कि अगर आप मेरे काम को या जो आपको कुछ बोलने की मतलब कोशिश कर रहे हैं तो आप खुद कोशिश करिए कि अगली बार उपलती है ना हो सकते हैं उसको भी आप पॉजिटिव लिए और जहां तक ट्रोलिंग की बात है यह मैं तो ट्रोलिंग को जादा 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 इग्नोरी कर देता हूँ मैंने बहुत काले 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 कर लिए मेरे उपास मेना लिखा हुआ तहियार है अब मुझे उसको छपवान है तो मैं क्या करें स्टार्ट टो एंड बताइए सबसे पहले तो आपको आपको माल जो आज के अब भी कैभी यहां पे खड़े-खड़े आपने कोई कवर आपको मजाई वाले मेसेजिस तो पॉल आ जाएगी लेकिन उस अजान में से 10 पॉसेजिशन भी को मेसेजिशन भी को आपको किताब खड़े और पढ़े को ठीक है यह बहुत करनी सचाही है अगर आप मैं तो क्यानों कि 10 पॉसेजिशन भी करीता है तो मैं मांनों बहुत ब अगर आप यह सोच कर चलना है के वही खावाना मेरी किसी कविता पर फेस्बुक पर पांसों लाई के आगे थे तो आप आपको लोग पारेंगे उन भी गणा कर दो आप लाइक से उसके पूला नहीं कर से इसका दलब यह भी नहीं कर दो आपको छपाने है जाए यह यह फे करती है तो अगर आप को छाप फे नहीं करती है तो इसके सैंपल चेपर सात को उंचे वहां बते हैं तो फूरा पड़ने आप यह पूरा पाड़न नहीं को zasadने इसके बाद भी हो बताते हो कि हो चापेंगे या रही चापेंगे, फिर आपको दिपन करता है सर्फेर, दिश्नेल, कि में पहले कोई कि लिकर चुका हो, अच्छा, आपको चाप दी किता है, तो इसका बदब यह है कि आप किताब चपके, आपको आप फोगे, लेक देर नहीं आपको लिखने के लिए भी सोछ गाया, आपको चंपाने के लिए सोछ गाया, बार्केटिंग प्राइज के आपको करने, सेल्स कर देर, आपको जया देर, तो हर चीज में आपको खुटको इंबार, नहीं पड़ेगा, आप अप परदिशनों को डिपेंड़ु को नहीं रह करने करने को लब दो सब फर्वे केलिए आप थगया रहें तो अब लिख सकते हैं और चाप नहीं सकते हैं अच्छा अब इसब बारे को आप अब को अब किसी को अगर चाप नहीं हो तो कैसे चपवा सकता या पहले तो मैं यह बोलू कि अगर किसी को इस इंड़ेस्ट्री में काम करना है तो सबसे बड़ी चीज जो उसको होनी चाहिए हो है पेशेंस अगर पेशेंस नहीं है तो काम तो नहीं हो पाएगा मैं अपना ही उधारण लेता हूं मैं आईटी बैग्राउंड गाओं और आईटी में जो की लोग इसा बसने लगें आईटी में एक ही बड़ी कॉमन है हम लोगों इंस्टेंस ट्रेंग है अगर सॉलूशन नहीं आता है कैसे मितां को लिए तो लाना है मितना उफर बहुत और यहां और यहां पर जबढ़ा है और बहुत चाहिए तो कि मोलता हूं है तो तो अगर आप यून है तो तो आपको चैये लिए और एक मुकाम है उसके बाद भी चैया अगर आप आपने किताब आपने बना लिया है एक अपना ड्राफ्त बना के रेडि रखी है तो मैं आपको सजेक्ट करूँगा कि पहले आप इस ड्राफ्त एक ग्रैमिटिकल मिस्टेक्स होती हैं, कई और की चीज़े होती हैं, वो टेक्निकली आपकी मदद नहीं कर भाएगा, हाई रफाएगा, फिर आपको एक एडिटर की जर्ज़त होती है, जो आप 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 सोशल मीडिया और कई और जगह से आपको लेकर हर स्कूल में भूलना पड़ेगा, हर पब्लिकेशन आउस में जाना पड़ेगा, हर पब्लिकेशन आउस में आपको इसका एक संशेप बोलते हैं, सिनॉप्सिस, वो देना पड़ेगा, और आप कभी भी यह एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, कि अगर आपने आज इसको दिया है, तो वो आपको इतु सबसे में चीज जो है, यहां पर पेसेंस रखना बहुत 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 है, और अगर उनको इसमें आना है, तो मेरा तो सबसे बड़ा एडवाईज ही होगा, कि पहला पेसेंस अपने अंदर लाईए, कोछ भी आते कहते हैं, नाम उनके नहीं है, everything is possible, just you need to have, and a little patience with you. Sir, एक चीज और है, अपना मेरा अंदर बहुत हूँ के, जैसे ही, यह मेरा प्रेला उपरियास है, इसे मेरा Amazon के contest के भी February 2021 में Amazon में संपूत किया था, Amazon के Keybook Contest, लेकिन उसको चब्टे चब्टे रोजार देविस June हो गया, तो इसको दो साल से भी जाना का समय, तो समय लगता है, अगर आपने पिश्चें से आपने जाने हैं, कि क्या, मेरे को अगर यही self-publish कराना था, तो यही बुक के contest के वाल में, तो यही self-publish को दा सकना था, साब देखने मेरे कि आपने अपने वारत का बहुत हो, जा पभीश हो जाते हैं, तो आपको आपको ऐसे ताहिए, जो आपको छो गड़ा से बिलेके, तो उन्हों को सभाद्लिए ने जनकु करें तो आपको देखने प्यारत के अपको उन्हो प्यारत के अपने कर आपको श्रतिया नहीं तो आपको ऐसे भी मिलें कि आपको सवासा इंजर करने के बात भी ना का ना सुननी पासे लागे फिर मैंने जड़ा कंदल को अप्रोच किया तो दू-चार मिलने लगे और तब जाके ये जून होजा टेक्स में हाली तो सवाय आपको लेकर चलना पड़ेगा लगा लगार अब यहां पर गुजरात के लोगों का एक चीज में बहुत इंट्रेस्ट होता है कोई भी काम करने के बीचे एक मज़े होती है वह पाईसा किटला मरस हो हाला कि हम यह कहते हैं कि मर्द की सेल्वरी हम डिसकस नहीं करनी चाहिए और लेकर को को तो जो मिलता है वह सच में पब्लीक फ्लैटफोर्म के डिसकस करने लाए होता भी नहीं फिर भी मैं थोड़ा उस चीज को टेच करना चाहूंगा कि यह copyright हो गया या किताब लिखने के पीछे जो जो भी महनताना या जो भी है या तो उसके उपर थोड़ी बात कर है यह जो है वो ऐसा क्यों है क्योंकि मैंने लोगों को ज्यादे दर देखा है बुरी से बुरी फिल्म देखने के लिए भाई साब पर सन पाच्छो रुपी की टिकी टोकी तो अस्ते ऐसे खरीत रहेंगे पर अगर भाई सो रुपी की किताब है तो डिसकाउंट कितना मिले किताब के लिए वही जैसा मिलें पिसकाउंट है ठीक है रही बाद रोयल्टी पर आते हैं तो अगरा पैसा सप्रोड़े कर चलना है कि बागबान की तरह आपने किताब लिग दी और डेसे अगी दार प्ले जाता है तो आपको रोयल्टी काच्छ रही बिगता है तो आपको अगरा पैसे रही बाद के इसमें रोयल्टी के नहीं आता है नो आइडिया नौ रुपय बावन पैसे नौ रुपय बावन पैसे एक सचाट क्यों कि वो फिकी वो फिको प्लेट्टरम वा रही साथ रोबिशन से चापी है तो वो इस्टिशन को स्वी रखते है साड़ी जा अगरा रही बात के दुसरे की नहीं किया तो केमिका मसला पगा आखाला पुछ एक्सकीशन से चलेडाया है तो वैसा आण्स रोल्डी चाहिए का आपको अभी से वही से बहाँ हो वो लागा है वो आपको पार्टेंटनी थी वैसा दढ़ना चाहिए और सागरा वैसे पप् प्राइस क्या रख रहा है उसके बाद सारी रॉयल्टी है सब्सक्राइस क्या रॉयल्टी है सब्सक्राइस क्या रॉयल्टी की बात है यह बात को सच है कि यार खलकात हो रहे और टाइम भी लगता है लिकिन आपको कहा ना इन सब के लिए पेशन्स चाहिए एक मोताम सब्सक्राइस पहुंचना है तो सक्सेस्वल राइटर्स और उनकी लाइविश लाइफ और सब दिखाई देता है पर वो उस मकाम पर पहुंचने के लिए अपने विचारों को आप तक पहुंचने के लिए खुले हाथों से इनकी कितावे खरीदिये और पढ़िये और अच्छा पुना जो भी लगता है इन तक बताईए तो यह जब अगली किताब अपने लेकर आएंगे तो और बहतर बन सकते हैं अच्छा आगे बढ़ते हुए जिसके फ्रीम प्रोजेक्ट काता हैं अगर हो तो यह आई साल पर आपको से कहें कोई ड्रीम प्रॉजेक्त अगर हो तो हैं प्रॉजेक्स बहुत सार है एक प्रोजेक्थ तो पैसे मैं आप से मिला था थे वो शॉठफरिंग थी तो आज तक नहीं बन्य बनने शॉठ प्रॉड्यी इसके शॉर्फिन में मनाने वाले जिसके एक अपोच किया था कि इसमें थाकत कंसिल का रोड है, कि आप करो पे, तो उन्हों को काईनों पर हुए यह पर आज पर नहीं बना पाया God has been kind to me तो वो शॉर्फिन अभी बिदिन प्रोजेक्ट है और कभी न कभी तो बनेगी जैसे दास है, मैंने लेकिना शुरू किया जिसवज़े से, जो पार्टिशन के उपर बुक्ति मेरे नाना जी काया हुए उसमें अभी में दीवे दीए बहुत, क्योंकि मुझे उसमें रिसर्च भी करना है, सुसारा तारिम देना है तो वह मैंने इन प्रोजेक्ट है, जो मैं करने तो भी बहुत जैंदी पूरा कर दूँए बागी तो फूद मुझे कखता है कुछ समने से जो आप सूच लिए, कुछ ऐसे होती जो हो जाए तो अभी तो सोच है, उसमें काम कर रहे हैं, बढ़ागे तो पस्ति में चाहेगी वहत नहीं है तुरू सर मेरा तो अभी किता जो प्रीम है ना, वो यह है क्योंकि ये किताब मैंने जैस आपको बताया है इसका रिस्पॉंस इतना अच्छा है, इसका रिस्पॉंस इतना अच्छा है I am trying my level best कि इसको में बड़े-बड़े पर देखता हूँ होगा, इंशाल्ला, जरूँगा आपके अगर सब्की दुआ हुई और अगर ये जीज़ हो गया अच्छा ये बताईए, आपके फेवरेट लेखर और जिसको आप जो आपको इंस्पायर करते हूँ या जिनका काम आपको बहुत पसंद हो और यहां बहुत सारे readers बैठ रहे हैं तो थोड़ी book suggestions कितनी हो मैं आपको उपर छोड़ता हूँ मैंने शार आपको लिजया भी था आपी कुछ दिन में पहले एक प्रणपर परचित्या कोई भी आपको एक फेवरेट लेकर बतागी तो मैंने उपको जाब गया था है ये जो सवाल आप मूछ रहे हैं यह आप ऐसे मूछ रहे हैं मांने यह मुझे चुनाब करना है कि समंदर में सकसे जाइदा चंबगदार मूट रहे हैं तो साहिते एक बहुत बड़ा महसागर है उसमें से मैं एक मूट तो नहीं तो उसमें तो जाब यह देगा कि अगर आप क्लासिक्स परना चाहते हैं तो दरभवी पार्थी साथ की गुनाहों का जित्ता पर सकते हैं उस्षा पीम दोदार में की एक बुक है पक्वन खर्मे लाब दिवार येस क्लासिक्स में आप को पर सकते हैं अगर मन्तो को आजाणर आपको तो बुस्वार कथा आपम आपको पार्दे में आपको इन्ट्रेस कहता है तो आप मन्तो करते हैं ये सादा क्लासिक्स की को होगया प्रेइं चलका तो में इंडि सहक्टा ही है साहर लुषयानिस साफ्व अगर आज के नहीं के राइटर शुटा है तो उसमें आप दिमेपका शुब्ले हो रहे हैं संध्य र्यास इनकी किताब इसे रेंशीरीज भी बनी है तो ऐसे कितरे अंधिलिट नाम और कितनी अंधिलिट किताबे जो लाभी गिलास किता हूँ तो ऐसे बहुत सी किताब हैं मैंने चुंदेमादु साथ की लड़ी अंधिलिट इसके बाद की तो उनकी धुद्ध में दिधा पहुते मुचल है कि वेब सीरीज वामें को बन सकता हूँ आपने भी पढ़ी है उसकता हूँ तो आप किताब या किताब है जुमपर आगे आप पर सकते हैं आप इसको कर सकते हैं कि उनकी पढ़ी है सर मैंने तो अगर किताब पढ़ी है तो सुछ जेतन सरकी पढ़ी है and I'm fortunate enough कि मैं उनसे मिल पाई रहाँ और यदि एक बात नहीं कही बात because of book fairs और जहां तक सजेशन की बात है तो आप तक्ट पड़ सकते हैं यहां पर दरूख है सकता है बिल्कुल अच्छा हम बात्षित के आखरी दोर की तरफ आ रहे हैं आप दोनों की जो किताबें हैं दोनों किताबों के नाप और कहां अवेलिबल है यहां बुक फैर में कहां अवे पाइबल है यह बैठाने जो है हम दोनों का लगा पड़िकेशन हम सी की है राग्डों परकाशन से इंकी इप किताब चपिया राज मंदिर जी अँग और हम दोनों की किताबें राग्डों के इंकी जो राग्डों के जो वेबसाइट है पर दोन पर दिए अवेलिबले हो और Amazon जैसे shopping website पर भी e-commerce sites पर ओके और यहां पर आगार आप भी खड़िना चाहते हैं तो आरशेट का पड़िकेशन है सालों पर 102,103,104 वहार आरशेट आरशेट तो वहां पर भी किताबे अवेलिबल हैं और आप यहां आ रहा है यहां ने तुम्हां कंपल सरी आपको ज आपको जड़ूullen खरीद कर जाएगा और अगाल आपंशेट अपने वर्पोच्य किविकर जोड़ घ्रीच के लिए तो बस्कर लिएक अपने किसी दोस्त भी ने माता-पता ऐर सी रिष्क्टार के ले खरीदे लेकिन कम सकथ किताबे खर जाईगा से थाली आपको हुआर यहां पर आदर शेट जी का इंस्टॉल है वहां पर आपको मिल जाएगा और सबसे एजी है एमाजॉन आज के जमाने पर एमाजॉन किसी के पास ना हो यह मैं मान नहीं सकते हैं एमाजॉन पर यह किताब है हमारी अवेलिटर है अच्छा आखरी में कोई ऐसी बात जो आपको बतानी थी और मैंने कुछी ना हो ऐसा कुछ हो तो आप बता सकते हैं ऐसा कुछ तो है नहीं मुजिक रिमार में एक बूप अंतिया देने पढ़ना चाहता हूँ बिल्कुल क्योंकि आप भी वाकिफ है याजू मुल को याप पे मेरे बर्चित चाहरे दिख रहे हैं कि कहीन कहीन मैं भी वहाँ ओडियस में बैठा करता ना तो उसी से अज भी वही फिवरेट जगा है मेरी वही फिवरेट जगा है ना वक ठाव है बिल्कुल जैसे वह में नसुल इंचाह साब काम तो एक मिंग भी है कि हमें घर चडाना होता है साहँ तो आपने ताने प्रोट कर वेठी है साहँ इसके लिए मंच के इस तरफ आप रखता है और दर्शनों की भीर से निकला हुआ अग समय दर्शनों की भीर से निकला हुआ अग समय मैं वही आज मंच पर पहुचा हुआ शक्स है अग्साट सर एक जी में जरूर पताना चाहूंगा मुझसे मेरी ओडियोंस हमेशा पूछती है कि अब आगे आपका कुछ है मैं यस वाट नेक्स्ट आया वाट्स नेक्स्ट सर आपसे एक सवाल बिल सकता हूं बिल्कुल सर कभी प्यार हुआ है पॉले लाइफ में मेरी बीबी बैठी है सच बता हूं कि अच्छा बता हूं और पता है सबसे मस्त बात क्या है वह दिल भी तूटता है और ने सोचल हिलिया पे दिल को दोड़ा अब दिखाया जाता है विप में बिजूरी डाईए गलत पोल रहा हूं येस पर ये मेरा मानना है सर कि दिल तो ठीक है आज का रिलेशनशिप का जमाना है तो दिल कुछता है लेकिन दिल पुचल देना मतलब मेरा कहने का मतलब है दिल खतम कर देना ये पाप है और जब पा जानी हिस्ट्री है इसने कईयों की नहीं पार भी लगाई है और कईयों को दुबोया भी है तो देखते हैं सर आगे कि कईयों की नजर भी है समय सर देखेंगे तक्त पर कौन बैठता है और बस आखरी में दो बंतियां कहे कर मैं ये बात को खत्म करना चाहूंगा कि यहां से नया शिंसिला शुड़ू हो जैसे अब यहां से जाते हुए बहुत चद्धा खुशी होगी अगर यहां से जाते हुए दोनों किताबे अगर आप लेकर जाएं और इनके अलावा जो भी आप चाहें आप यहां से खाली हाथ वापस मत चाहिएगा इतनी गुजा होने से पहले इल्म रोशनी देगा चिराग बुजने से पहले किताब पढ़ डाले तो पढ़ते रहिए ऐसी महफिलों में आते रहिए और जो अभी का चलन है सोशेल मेडिया बेस के बारे मों बात कर दे रहिए और जो भी अच्छा लगता है आपको पढ़िए क्योंकि एक पढ़ा लिखा समाज ही अच्छा देश बना सकता है ऐसा मैं माने को केऊ सर आपको एक सजेशन है एक किताब आपकी लिग डाले चाहें पोईट्री की क्योंना है नहीं नहीं यार वह सजेशन तो मैं पिछले चे साल से जहेते हैं जख गया है अभी मैं पढ़ने में ब्यास किति साइस करना जैसा भी है ऑथर तक अपना फीड़ा ज़रूर पॉच्छा है क्योंकि आपको नहीं पता ऑथर का दिल कितना खड़ा जा रहा और इसका कोडिफिकेशन आ रहा है किसा में आपकी किताब पढ़ी और ये किताब कि ये पंटी है आप डाइस आपनी में एक प इससी अअर्थर को अपना फीड़ा कि अगर किसी को कुछ पूछना हो या आप किसमें करना हो तो मुष्ट फ़ल्फल जोई सब्सक्राइब काफी लोग्स के लिए अपने बताया कि काफी लोग्स को पसीद्नी में चुकि आप अचाह रहे थे लाउड भूट तो आपने कहा कि आप आई-टी बैग्राउंड से थे पहलो कि लेखन में अगाम हासल का तो मैं भी यही जानना चाहरा हो कि मतलब हूँ तो मैं भी आई-टी से एक लेखन का कीड़ा वही नगे मेरे अंदर भी रहा हुआ है तो इसको वापस ग्रूस कैसे किया जाए और कैसे दो लाइफ मतलब एक आई-टी प्रोफेशनल और लेखत के पीछ में क्या बैलेंस बनाया जाएगी अब प्रॉपर ट्रांजिशन दर्मायों से उसके लिए मैं आपको एक बताता हूँ दोस्त पहले तो सुग्रिया सवाल पूछने के लिए जो भी इतना मैट्वर्पूर्पूर्ट शुरू में तो मुझे बहुत दिक्का दूती है क्योंकि मैंने आपको बोला ना अपने आई-टी वालों को एक अंदर कीड़ा होता है कि अधर कोडिंग नहीं हो रही है ना नहीं आ रहा है ना solution कुछ भी करो निकालना तो है अंदर अधले दिन डाट पढ़ने वाली है जलील होना पढ़ेगा यहां पर उल्टा ले यहां पर आपने किसी को मेल कर दिया जेसे जासे मैं यहां इस प्रोसोंट में यहां इस प्रोफेश। बहुत आप यह संबर जाने दिय्ता की टीजies कि आइटी से पड़े हुआ हैं तो हम लोगों को जो बैक्राउंड है और इसकी जो वर्किंग स्टाइल है तो बिल्कुल अलग है नौर्ट और साउथ पोल वाला चक्तर है लेकिन अगर आपको कुछ करना है पैसा सर्ने का ना कुसी को काम पर पहुचना है तो कुछ ना कुछ पैणी किताब तो है यज्छ कता मती है तो, कुछी है बर्तिस ना कुसी जोला लुट खातो, प्लिस फील जो च्छी कोछीू तो, प्लिस झिल को था, अग्रा बिहां बाभाहे तो खाद सुद्धिनों उनकाइए दरे डिया रे टिस आ आपको बनाई और थाएँ टैंकियस्थलग्स स्फ़राज निए उनकेसे कि बुर्काइब कि आ रहा गारें जैसे महान और को त्प्री पैकड्डाज भी है कि कुछ प्लेज़ अगर मैंने लिखिए हैं विष्टे कुरी अब IT बैग्डांस तो माइंसेंट होता है पहले बैसिक प्रोगमी जरो पिद्धाट नेरेक श्टॉक्शन कर लो फिर डीवेज्ट कर लो बसे कर लो अच्छे है उच्छे है उपने करें किया प्रोसेटर गार क्या प्रोसेट है कि ऐसे थाउट प्रोसेस ही है, क्या तरीका है, कैसे एक अवाई स्टेइट में लिए साथ ही, अपने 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 लेखन में धाम लाखे किता है, और एक प्रोफेस्टन दोन से चाहसे है, ना गुद है इस हैं, किस तरह से करना है? हालो, अवजार इना, जहां तक मैं आपका साथ समझ पाना हूँ, मेरे एक थेटर के मेंटर है, नहिचात कुणारी सर्थ, और वो जल्सों के प्रोग्रामिन है, जल्सों वीराती लेट ही, मैं आउटके वक्षोप में गया था, दुर्जार सूर्णा में, उनका एक अर्टेट जाए कि शाहर के कभी आगे पख्लिक्रेशन पर जाए, तो नहीं में सवर करते हूँ, तो मैंने तो नाइम कही थी, बिल्कुल मेरे अंदर चब गई है, जो मैं आपको कह सकता हूँ, उनी की दियो हुई आपको फ़र्वर कर सकता हूँ, उन्हें उसे कहा था कि दृत, दृ तो तब से मैंने पारणा शुड़ू किया, आप पढ़ें के तो आपको चीजे कहने का तरीका आपको पता चलेगा, आपकी वोकिवलेरी स्ट्रॉंग हो भी, और आप अच्छा अच्छा भुडा, मैं मानता हूँ को भी लेखर नहीं होता है, तो हम अपने उस महरी से देख दो खाओ, आपको भी भी का ओपको कि यसका राल वाज को पीजे का राल तो प्सटे मही आपको के सका चुषआ हो, तो का बस्न की आप से सकी कूसर हो सहकत, पैंकू़ किया कैश्ब के क्निजे का ऑफको क्या बाल िन्याbahn? या प्रिस फर्स्ट आप दोनों को मेरे दिल से हार दिख शुफकाम नाए थैंक यू सो बच थैंक यू थैंक यू सो बच सर फर्स्ट आप अब यह अभी क्लास्टन्स में बढ़ता हूं मेरे प्रिबूट्स आने वाले हैं और बोर्ट्स भी बहुत करी ना पहले एक बाद बता दू बोर्ट की ट्यार ही करे ले ना दोस्त बोर्ट चल रही है अभी तो अभी मेरा मुझे साइंस में काफी इंट्रेस्ट है मुझे बहुत मजा आता है पढ़ने में लेकिन कही ना कही सबसे बहुत बता दू यह मेरा बांजा है लिट और जैसा करना तो रमेश्चा सला देता हूँ सबसे पहले तो अपने कॉलेज तक की पराई पर सिर्फेस्ट है एक बार कॉलेज कर लेगा ना उसके बाद तो कितामें एसे में लेकां पढ़ना शूल करों पर्णा शूल करों पर्णा से आपकी राइटिग और इंफू हो होगी तीक है तो जैसे कोई विए किताम उठा के आप अपको कोमिक्स में प्रस्टारा कुकि आप अप अभी तंच में हो तो आप कॉमिक्स ओठाओ तो आप बच्चों की किताम होगी दिरे दिरे आपको जैसे और आगे टीमें में जाओगें, तो आप दिरे दिरे किताबें बढ़ालों, पढ़ने जाओ, देली पढ़ने की आधिक दालों, तो अपने आपको राइटिंग जो आपकी इंफ्रूव होगी, ठीक है? और यही है कि ऐसे चार पाच फ्रेंट्स रख आपके दस दोस तूँगे, पर जो आपको कहने हाँ, अड़ी अड़ी किस्टो सुदा सकता है, इसे मेरे यह केवरणे, मैं एको वेशता हूँ, जैस्वन तैस को वेशता हूँ, तो ऐसे मेरे हैं पाच छे दोस, जो अच्छे को अच्छा बोड़ा में उट पे कह सकते हैं, पर जैसे दोस बना जो आपको, आपको एक कंसर्टिव फ्रीबेंग दे सकते हैं, तो उससे आप सुदा आपकर के फिर तुम्हारा भी ड्रास्टिव करके भी आगे जा सकते हो, और बहुत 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 चुपाते हैं, थैसे पूछा था, हम लोगों को अपके टैलेंट के के बारे में थोड़ा समय बाद पता चले, आपके लिए इक्तम आइडियन सिक्वेशन है, क्योंकि आपके पास रफ्ट बहुत है, अगर आप आज से क्यारी करोगे तो आप अपने मुकाम पे आराम से पहुंच सकते, मुझे ऐसा लगता है, हमसे जो चीज, हमने एक उमर के बात चुरूब इए, वह अभी से कर सकते, तो इनके ओ दोस्त, पहले 10-10 का एक्साम दे ले है ना, उसके बात, बहुत इंपॉर्टेंट इंग्जाम, लगत रफा सी lasStud YouTube, queer । हम इसे बात ग्जाहन बता मुझे रफ्ट इक्सान कुर्तंट्यान काश्शum, और तो हम इसे ऐ और, इन दोनों लिखों के लिए एक बार जोरदार चालिया हो जाएर ही, और आपके खुद के लिए एक बारमचा दिशनी की लिए अज कोई किसी कि पोस्ट के ऊपर उपuard हो Geb comunque Lewis नहीं रूपता कि हमारी शांग बलके हमारा आपने वाला करूंगी वैटर बना है अपनों प्रेज़न सब्सक्राइब पर देपर हैं कि इसके लिए शुक्रिया करना चाहूंगा ऑर्गनाइजर्स का अब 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 बुक क्लब का और दुख्राधी बुक क्लब का कि हुन्होंने इतना अच्छा मुझा उपर्चुनिटी दी यहां पर आने के नहीं थैंक यू थैंक यू सो मच